ओम श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, रोचक जानकारी में आपका स्वागत है। दोस्तों, सपने में सांप को मारने का फल शुभ या अशुभ क्या होता है? किसी भी सांप को मारते हुए देखना काफी डरावना होता है। जब कोई ऐसा सपना देखता है तो स्वाभाविक रूप से उसके मन में डर या जिज्ञासा पैदा होती ही है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि आखिर नींद में सपने में सांप को मारना क्या फल देता है, इसका क्या अर्थ होता है और ऐसा देखने पर हमारे जीवन पर क्या असर पड़ता है। तो दोस्तों, उम्मीद करूंगी आज का ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगे। अच्छा लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर करना दोस्तों बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों, सांप को हम डर और खतरे की नज़र से देखते हैं। इसको मारना या मरा पड़ा हुआ देखना दोनों ही शुभ फल देते हैं। अगर आपको इसका सपना आया है तो आप खुश हो जाइए, क्योंकि यह बहुत ही अच्छा सपना है। दोस्तों, सपने में सांप को मारना यानी कि आपको अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी। आपके शत्रु आपसे पराजित होंगे। इसके अलावा सांप मारना अचानक से धन की प्राप्ति होने का भी सूचक होता है। यह हर तरह से शुभ फल देने वाला सपना होता है। इस सपने को देखने वाले व्यक्ति के अच्छे दिन आने लगते हैं, सब परेशानियां खत्म हो जाती हैं। दोस्तों, अगर कोई सपने में सांप को मरा हुआ देखे तो यह राहु ग्रह से होने वाली पीड़ा के अंत का सूचक होता है। इसका अर्थ होता है कि राहु के अशुभ फल आपके पूरे भोग लिए हैं और ये अब आपकी परेशानियां सब खत्म होने वाली हैं। अब राहु आपको परेशान नहीं करेगा। इसके अलावा अगर आपके जीवन में किसी भी तरह की कोई परेशानी चल रही है तो यह उसके अंत होने का भी सूचक होता है। अगर आप सपने में देखते हैं कि आप सांपों के ऊपर चल रहे हैं और आप उन्हें मारते जा रहे हैं तो ये बहुत अच्छा सपना होता है। ये संकेत करता है कि आप आने वाले समय में अपने जीवन में महत्वपूर्ण बदलाव लाने वाले हैं। आप अपनी सभी बुरी आदतों से उभर जाएंगे और अपने क्षेत्र में सफलता प्राप्त करेंगे। वहीं अगर आप अब सपने में सांप के बच्चे को मारते हैं तो यह संकेत करता है कि आप अपने बच्चों के भविष्य पर ध्यान नहीं दे रहे हैं और अभी आप वर्तमान में जो कर रहे हैं वह आपके बच्चों के भविष्य के लिए सही नहीं है। अगर कोई अपने सपने में देखता है कि वह दो से तीन सांप को मारता है तो ये संकेत होता है कि आप अपने शत्रुओं से घिर सकते हैं। आपके दुश्मन आपको नुकसान पहुंचाने की फ्राक में हैं। आप इस बात का ध्यान रखें कि आप जिन पर भरोसा करते हैं वे आपके साथ धोखेबाजी ना कर लें। दोस्तों, इसके अलावा जब आप सांप को मार रहे होते हैं तो कुछ चोट आपको भी लगती है और आखिर में आप उन सभी सांपों को मार देते हैं और आप सुरक्षित बच जाते हैं। तो यह एक अच्छा सपना होता है। ये संकेत करता है कि आने वाली समस्या या संकट से आप बच जाएंगे। वहीं अगर आप सपने में ये देखते हैं कि आप सांपों के पास से गुजर जाते हैं और बिना उन्हें मारे, तो ये संकेत करता है कि अंत में जीत आपकी ही होगी। इस बीच आपको परेशानी भी आ सकती है, लेकिन आप पर आपके दुश्मन या आने वाली समस्या नुकसान नहीं कर पाएगी। तो ये भी एक अच्छा सपना होता है। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना दोस्तों बिल्कुल भी ना भूलें। ओम श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों।